Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं थ्रेडिंग करने का बहुत ही आसान और पेनलेस तरीका। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको करने के लिए हमें चाहिए बॉडी वैक्स स्टिप, आपके पास कोई भी कंपनी की होगी चल जाएगी, और टेलकम पाउडर और एक आईब्रो डिफाइन करने के लिए आईब्रो पेंसिल। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के लिए करने से पहले हमें सबसे पहले अपनी थ्रेडिंग के शेप को, आईब्रो के शेप को जैसा हमें आकार देना होगा उस तरह से हम शेप दे लेंगे आईब्रो पेंसिल की मदद से। मैंने यहाँ पे एडीएच का आईब्रो पेंसिल लिया है जो मार्केट में ईजिली अवेलेबल है। ये बहुत ही सस्ती है, रेंज की है, पाँच रुपए की मिलती है सिर्फ। और हमें इस टिप को इस तरह बहुत ही पतले सेक्शन में सीज़र से कट कर लेना है। और जहाँ पे हमने निशान लगाया है आईब्रो को, हमने जो हाँ डिफाइन किया है वहाँ पे अच्छे से चिपकाएंगे और स्किन को थोड़ा टाइट रखेंगे और हेयर ग्रोथ के अपोजिट डायरेक्शन में हमें इस तरह से खींच देना है। सिर्फ दो ही खिंचाव में, दो ही बार में हमारी नीचे की लाइन बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गई है। और इस तरह आप देख सकते हैं कि काफ़ी बाल निकल के भी आए हैं। आपको बहुत ही केयरफुली इसको स्टिप को चिपकाना है और ताकि बाल हमारे जो हमें जितने निकालने हैं उतने ही हमारे निकलें। सेम वही प्रोसेस हमें ऊपर भी करना है। हम जहां हमने डिफाइन किया है वहां पे अच्छे से स्टिप को चिपका देना है और अपोजिट डायरेक्शन में अच्छे से एक बार में खींच देना है। ये हमारी थ्रेडिंग लगभग कंप्लीट हो चुकी है और इसके साथ हमें यहाँ पे पोस्ट वैक्स स्ट्रिप दिया, वाइप्स दिया गया है। सो हमें इसको भी थोड़ी सी क्वांटिटी में कट कर लेना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हमें ज़रूरत नहीं है। और इसमें एक तरह का लोशन लगा होता है जो वाटर नहीं होता है और ये स्ट्रिप चिपचिपा नहीं होता है, ये वाटर से बिल्कुल भी नहीं जाएगा। सो इस विप्स को हमें ज़रूर ही यूज करना है। ये देखिए बहुत ही क्लियर और फाइन आईब्रो हमारी निखर के आई है। और कहीं आपके बाल इक्की दुक्की जो छूटे हैं आप उसको थ्रेड से निकाल सकते हो या प्लाकर से निकाल सकते हो। सेम प्रोसेस हमें दूसरी वाली थ्रेडिंग में करना है, आकार का ध्यान देते हुए जिस तरह से हमने दूसरी थ्रेडिंग का आकार दिया है सेम वही आकार को हमें क्रिएट कर लेना है और अच्छे से क्लाइंट से स्किन के नीचे वाली स्किन को हमें खिंचाव देना है ताकि लूज ना पड़े और हमें पेन ना हो। यकीन मानिए इससे बिल्कुल भी पेन नहीं हुआ था और थ्रेडिंग बहुत ही आसान से हमारी आईब्रो हो गई थी। जो डर रहे डरते हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छा तरीका है, बिल्कुल पेनलेस तरीका।
सिर्फ़ छोटी छोटी हमें बातों को ध्यान देना है कि हमें अच्छे से डिफाइन करना है आईब्रो को और हमें स्ट्रिप को अपोजिट डायरेक्शन में ही खींचना है। इस तरह हम फोरहेड भी कर देंगे। ये देखिए बाल बहुत अच्छे से निकल के आए हैं और इतनी पतली स्ट्रिप में आप यकीन नहीं करोगे थ्रेडिंग हमारी हो गई है। सो, ये तरीका आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.